नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैं आज जो ये टॉपिक है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि ये CAA से रिलेटेड यानी सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट से रिलेटेड है। क्योंकि अभी का जो माहौल है देश में काफ़ी बिगड़ा हुआ माहौल है और इसको देखते हुए मतलब खबर यहाँ तक आई है कि bangladesh से जो मुस्लिम आए हुए थे बहुत दिन पहले एज ए रिफ्यूजी, वो रह रहे थे यहाँ पे इंडिया में, वो लोग अब जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं और वहाँ पे देखा भी गया है, क्योंकि उनको लगता है कि यहाँ पे अब रहने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो जो लोग जो आए थे यहाँ पे काम करने के लिए आए थे, अपना रोजी रोटी बनाने के लिए आए थे, ताकि वो यहाँ पे अपना गुजर बसर कर सके, कुछ कमाई करके अपनी गुजर बसर, अपने परिवार का पालन पोषण कर सके। तो दोस्तों इसलिए, इसलिए यहाँ पे जब से CAA लागू हुआ है, जब से CAA का हवा हुआ है, यहाँ पे जिस तरह से माहौल बना है भारत में, तो उसको देख करके वहाँ के मुस्लिम ने सोचा कि अगर यहाँ पे रहूँगा तो मुझे भी यहाँ से जाना पड़ेगा आगे जा कर के, इससे बढ़िया है कि अभी निकल जाऊँ। तो मैं बता दूँ आपको, bangladesh और भारत के बीच के सामने जो गांव है, कुछ इलाके होते हैं, कुछ एरिया थे वहाँ पे bangladesh और भारत के साझा एरिया, मतलब दोनों, दोनों सेम एरिया में, वहाँ से कुछ लोगों को जाते हुए पकड़ा गया। हमारे फौजी भाई ने, बांग्लादेशी के फौज भी बीएसएफ ने पकड़ा है यहाँ पे। तो उन लोगों को वहाँ से उनको रोका गया और बताया गया कि आप इल्लीगल, इल्लीगली तरीका से आप नहीं जा सकते, आप लीगली जा सकते हो लेकिन आप इलीगली आप नहीं जा सकते। तो इस वजह से उन्हें बहुत सारे लोग पकड़े गए हैं और बहुत सारे लोग चले भी गए हैं, मतलब कुछ एरिया वैकेंट एरिया थे जहां से वो लोग चले भी गए हैं। ऐसा पता चला है कि बहुत सारे लोग चले भी गए हैं और बहुत सारे लोग जाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन पकड़े गए हैं। तो दोस्तों ये माहौल इसलिए बना है क्योंकि यहाँ पे जो CAA जो भारत में जिस तरह से चल रहा है, कई राज्य में दंगा चल रहा है, कई राज्य में मतलब माहौल ख़राब किया जा रहा है, जिस वजह से बहुत सारे लोग जाने की सोच रहे हैं, क्योंकि वो लोग को पता है कि वो लोग अपना दस्तावेज नहीं दिखा सकते, कुछ डॉक्यूमेंट प्रूफ नहीं कर सकते कि वो भारत के हैं और या भारत में इतने दिन रहे हैं। तो इस वजह से उन लोगों को यहाँ से जाना पड़ रहा है। इस वजह से वहाँ पे हमारे सैनिक ने, हमारे बीएसएफ ने पकड़ा है बहुत सारे लोगों को और उन्होंने कहा है कि उनको आप लीगली तरीके से आप जाओ, आप इलीगली तरीके से नहीं जा सकते। तो इस वजह से ये वीडियो मैंने बनाया ताकि आप लोगों को पहले पूरा पता चल सके पूरा मामला क्या है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो यार LIKE कर देना, SHARE कर देना दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा। आपका कोई भी राय हो, कोई भी सुझाव हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। और आपने अभी तक मेरे चैनल को अगर SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर देना, बेल की घंटी जरूर बजा देना ताकि आपको इस तरह का वीडियो पहले मिल सके। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।